नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ इंडियन रेलवे का एक दिग्गज कंपनी एक स्टॉक के बारे में। तो ये जो कंपनी है, मैं इसके ऊपर मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूँ। आज इसके ऊपर फिर से एक स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि मैं आपको हमेशा कहते आया हूँ कि कोई भी कंपनी का जब क्वार्टर बेसिस रिजल्ट आ जाता है तो उसके ऊपर आपको ज़रूर स्टडी करना चाहिए, तभी आपको कंपनी का डेटा क्लियर हो जाएगा, कंपनी का परफॉर्मेंस क्लियर हो जाएगा कि कंपनी फ्यूचर में कितना दिन तक टिक सकता है और कितना अच्छा खासा आपको परफॉर्मेंस दे सकते हैं। तो उसी के बारे में आज बात करूंगा। तो कंपनी का नाम आप पहले ही देख चुके हैं, आर्कन जो इंटरनेशनल लिमिटेड है, तो उसी कंपनी के बारे में आज बात करूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले ही कहूँगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर कर ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देखते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो आप यहाँ पे सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे आप कंपनी के बारे में बात करूँ तो देखिए रेलवेज कंपनी है, आरकॉन इंटरनेशनल जो कंपनी है, जो टोटली रेलवे कंपनी है, तो मतलब गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है। और इस कंपनी का जो मेन बिजनेस है आप देख सकते हैं आरकॉन इंटरनेशनल और इंडियन रेलवे। यहाँ पे देखिए कंस्ट्रक्शन लिमिटेड, ज़्यादातर कंपनी कंस्ट्रक्शन के ऊपर काम करते हैं, जितने सारे रेलवे का कंस्ट्रक्शन होता है उसी के ऊपर इस कंपनी काम करते हैं। देखिए इसका प्राइस रेंज अभी भी एकदम 48 मतलब 50 रुपीज़ के नीचे इसका प्राइस रेंज आपको मिल रहा है, एकदम सस्ते में मिल रहा है। मतलब आप <laughs> ज़्यादा माल उठाने मतलब उठा लेना मत, कुछ डेटा मैं आपको दिखाऊंगा, उसके बाद सारे जानकारी यहाँ पे देने वाला हूँ। उसके बाद आपको लगे इस कंपनी में ज़्यादा निवेश करना चाहिए तो जरूर निवेश करिए, क्योंकि एकदम सस्ते में माल मिल रहा है। तो सबसे पहले मैं आज का दिन का आ, मतलब आ, पिछले दिनों में जो रिजल्ट आया था उसका रिजल्ट के बारे में आपको दिखा दूं, उसके बाद सारे डेटा आपको क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं देखिए यहाँ पे रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ। यहाँ पे सबसे पहले जो गुड न्यूज़ है उसके बारे में आपको दिखा दूँ। देखिए कंपनी ने सेकेंड इंटरिम डिविडेंड अनाउंसमेंट किया है, फर्स्ट डिविडेंड इंटरिम भी आपको दिया है, साथ ही साथ सेकेंड डिविडेंड इंटरिम भी यहाँ पे देने वाला है। और सत्तर पैसा आपको मतलब सेवेंटी पैसा आपको डिविडेंड मिलने वाला है, दो रुपया फेस वैल्यू के हिसाब से। और इस जो डिविडेंड मिलने वाला है ट्वेंटी थर्ड नवंबर से पहले आप शेयर खरीदारी कर लेते हैं तो आपको इस कंपनी का डिविडेंड मिल जाएगा। तो देखिए इस टाइप कंपनी बहुत ज़बरदस्त डिविडेंड देते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरी जितने सारे कंपनी है वो आपको ज़्यादा रिटर्न नहीं देंगे, मगर डिविडेंड देंगे, दे के दे के मतलब डिविडेंड देते देते आपको आपका मन जेब पूरा भर देंगे। तो अच्छा खासा डिविडेंड आपको चाहिए तो इस टाइप कंपनी में आप ज़्यादा निवेश करिए, तो अभी आपको अच्छा खासा डिविडेंड मिलेगा। मान के चलिए आपके पास हज़ार शेयर है तो आपको करीबन करीबन देखा जाए सात सौ रुपया आपको डिविडेंड मिल जाएगा। देखिए हज़ार शेयर में सात सौ रुपया डिविडेंड भी खराब नहीं है, अच्छा खासा डिविडेंड यहाँ पे मिलता है। तो कंपनी के बारे में सारे डेटा दिखा दूँ, उसके बाद आपको डिविडेंड में कितना फ़ायदा होगा और कंपनी में कितना फ़ायदा होगा उसके बारे में आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। तो पहले आपको रिजल्ट के ऊपर मैं ले चाहता हूँ। तो देखिए यहाँ पर रिजल्ट के ऊपर मैं आ चुका हूँ। टोटली करोड़ों में फिगर दिया गया है। तो टोटली कंपनी का जो इनकम है, इनकम के बारे में बात करूँ तो 1500 करोड़ का टोटल इनकम किया, जो पिछले क्वार्टर में 1100 करोड़ का टोटल इनकम था। पिछले सालों में 1015 करोड़ का टोटल इनकम था। तो ओवरऑल बात करूँ इस क्वार्टर में अच्छा खासा इनकम हुआ। देखिए इस टाइप कंपनी में आपको हर साल में, हर क्वार्टर में थोड़ा थोड़ा करके इनकम का ग्रोथ देखने को मिलेगा। हाँ, इस टाइप कंपनी में नेगेटिव न्यूज़ कौन सा होगा, वो है इसका कर्जा। आप कर्जा देख के चौंक जाओगे, इतना ज़्यादा कर्जा लेके बैठे हुए रहते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी ज़्यादातर कर्जा लेके ही काम करते हैं, ज़्यादातर लोन लेके ही काम करते हैं। वो लोन बाहर की कंट्री से भी लेते हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन और बहुत सारे दिग्गज बैंक से भी लोन लेते हैं। तो इसका इम्पैक्ट इस कंपनी को देखने को मिलता है, तो इसलिए इस टाइप कंपनी ज़्यादातर भागते नहीं। तो कंपनी का देखिए यहाँ पे एक्सपेंस के बारे में बात करूँ तो 1300 करोड़ का एक्सपेंस किया। पिछले क्वार्टर में 989 करोड़ का एक्सपेंस था, पिछले सालों में 911 करोड़ का एक्सपेंस था। तो उसके बाद कंपनी को टैक्स पे करना पड़ा, तो टैक्स गवर्नमेंट जितने सारे टैक्सेस है उसको पे करने के बाद जो नीट प्रॉफिट कंपनी के हाथ में आया वो 132 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। ज़बरदस्त प्रॉफिट देखने को मिला। तो पिछले क्वार्टर में था 84, मतलब देखा जाए तो आपका प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा खासा यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला। पिछले सालों में तो मात्र 66 76 करोड़ का प्रॉफिट था, तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला। तो दोनों दिक से ही एक पॉजिटिव मूवमेंट वाला यहाँ पे ग्रोथ आपको देखने को मिल रहा है। तो साथ ही साथ कंपनी का अर्निंग पर शेयर भी देख लीजिए, छोटा सा कंपनी है फिर भी एक मतलब 1.41% का अर्निंग आपको दे रहा है, फेस वैल्यू दो रुपये के हिसाब से। और कंपनी की देखिए जो प्राइस रेंज है, मतलब पिछले क्वार्टर में अर्निंग पर शेयर था मात्र नब्बे पैसे और पिछले सालों में था मात्र इक्यासी पैसे। तो इतना ग्रोथ, अच्छा खासा ग्रोथ भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो सेगमेंट वाइज की बात करूँ तो सेगमेंट वाइज भी यहाँ पे ग्रोथ देखने को मिला है। इस क्वार्टर में 1500, पिछले क्वार्टर में 1300, सॉरी 1100, पिछले सालों में था 1015। तो यहाँ पे सेगमेंट वाइज भी आपको कंपनी में अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला है। देखिए मैं पहले ही बता चुका हूँ, इस टाइप कंपनी में आपको हर साल में हर क्वार्टर में ग्रोथ देखने को मिलेगा, मगर स्टॉक के प्राइस रेंज में आपको ज़्यादा ग्रोथ और उछाल नहीं देखने को मिलेगा। आप कहेंगे सर इतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस हो रहा है, फिर भी देखिए स्टॉक रेंज अभी फिफ्टी रुपीज़ के नीचे क्यों है? क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूँ गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनी है। गवर्नमेंट सब्सिडरीज जितने सारे कंपनीज में उसमें आपको अच्छा खासा तेजी नहीं देखने को मिलेगा। आप आईआरएफसी पकड़ लीजिए, आईआरसीटीसी एकमात्र शेयर है जिसमें जब शेयर होल्डिंग प्रमोटर के पास मतलब गवर्नमेंट के पास 83 परसेंट होल्डिंग था, तब इस कंपनी का अच्छा खासा तेजी नहीं देखने को मिला था। जब स्टेक बेच दिया गया 63 परसेंट होल्डिंग प्रोमोटर मतलब गवर्नमेंट के पास है, तब इसमें एक उछाल देखने को मिला। मगर बाकी जितने आईआरएफसी है, आरकॉन लिमिटेड है, तो ये जो कंपनीज है इस टाइप कंपनी में आपको गवर्नमेंट का स्टेक प्राइस आप देख लेना 80 75 के ऊपर इस स्टेक प्राइस गवर्नमेंट के पास है। तो ज़्यादातर गवर्नमेंट के पास रहेंगे तो इंस्टीट्यूशन ज़्यादातर बाई करने के लिए नहीं चाहते हैं, क्योंकि इस टाइप कंपनी ज़्यादा रिटर्न नहीं देते। डिविडेंड ज़बरदस्त देते हैं मगर रिटर्न उतना अच्छा खासा नहीं देते, तो इसीलिए इंस्टीट्यूशन ज़्यादातर बाय नहीं करते। और कंपनी का सारे डेटा यहाँ पे देखा चुका हूँ, सिर्फ कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो कंपनी का देखिए कैश फ्लो देखिए कितना अच्छा खासा बड़ा है, 287 करोड़, जो पिछले सालों में था 163। तो यहाँ पे भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला। तो इसीलिए पिछले दिनों में जब रिजल्ट आया तो उसके बाद देखिए रिजल्ट आने के बाद यहाँ पे ज़बरदस्त एक तेज़ी देखने को मिला, फिर से रिकवरी हुआ हुआ क्योंकि फिर से प्रॉफिट बुकिंग हुआ। तो क्योंकि इस टाइप कंपनी में इस तरीके से वोलेटिलिटी आपको देखने को हमेशा मिलेगा, क्योंकि इसका चार्ट पैटर्न आप देखेंगे, देखिए कितना अप्स एंड डाउन आपको दिख रहा है, कभी भी आपको इस तरीके से अप टेन वाला चार्ट पैटर्न नहीं देखने को मिलेगा। हाँ, लॉन्ग टर्म निवेश करेंगे तो आपको जरूर देखने को मिलेगा। जब तक यहाँ पे गवर्नमेंट सब्सिडरी लेके बैठा हुआ है तब तक आपको दे, नहीं देखने को मिलेगा। जब गवर्नमेंट स्टेक को धीरे धीरे बेचेंगे कंपनी को और इंस्टीट्यूशन को बेच देंगे, जब मार्केट में स्टेक बेच देंगे तब यहाँ पे अच्छा खासा आपको रैली देखने को मिलेगा। तो अभी भी देखिए जब से कंपनी स्टार्ट हुआ था तब से देखा जाए कंपनी मात्र 17% का रिटर्न दिया। इतना कम रिटर्न में आपको क्या होने वाला है, वो भी देखिए कितना साल <laughs> इन्वेस्ट किया, 2018 से स्टार्ट हुआ, मतलब मान के चलिए कंपनी आपको 4 सालों में, मान के चलिए 3 सालों में आपको मात्र 17% रिटर्न दिया। 3 सालों में 17% एक कैलकुलेशन करके देखा जाए तो आपको करीबन करीबन 5 से 7% आपको रिटर्न मिला है। तो कंपनी के बारे में डेटा आपको दिखा दूं, यहाँ पे देख सकते हैं कंपनी अभी भी एक mid cap type, small cap mid cap type company है। 4000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। कंपनी का 10 फेस वैल्यू है। कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड 13 है, रिटर्न ऑफ इक्विटी 9 है, बहुत लो लेवल में है। कंपनी का देखिए हाई था 54, मतलब 50 भी क्रॉस किया था, मगर हाँ कंपनी का प्राइस जब 100 के करीबन था, कंपनी स्पीड भी किया था, तो इसलिए प्राइस रेंज अभी भी इतना लो लेवल में आपको देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का कुछ पॉजिटिव न्यूज़ जरूर होंगे क्योंकि कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, तो इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर निवेश करना चाहिए, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट सब्सिडरी जितने सारे कंपनी है ज़्यादातर डेप रहते हैं, एक अकेला एक ही एक कंपनी है जिसके पास डेप नहीं है। तो यहाँ पे देखिए बुक वैल्यू भी अच्छा खासा ट्रेड कर रहा है, बुक वैल्यू के टाइम मतलब टाइम फ्रेम में अच्छा खासा ट्रेड हो रहा है और अच्छा खासा कंपनी डिविडेंड भी देते हैं और कंपनी हर क्वार्टर में अच्छा खासा एक्सपेक्ट जितना करते हैं उसी तरीके से रिजल्ट भी आते हैं। तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ मतलब रिटर्न लो रिटर्न यहाँ पे, और साथ ही साथ कंपनी का अर्निंग इनकम के हिसाब से अर्निंग थोड़ा सा यहाँ पे कम दिख रहे हैं। तो कंपनी जिस जिस सेक्टर से बिलोंग करते हैं, कंस्ट्रक्शन कंपनी से बिलोंग करते हैं, तो उसके हिसाब से कंपनी यहाँ पे थर्ड नंबर पोजीशन में आते हैं उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से। और सबसे सस्ते दामों में कोई भी शेयर चाहिए तो इस शेयर को आपको खरीदारी करना होगा। और यहाँ पे देखिए कंपनी का सिर्फ मैं क्वार्टर बेसिस के एक क्वार्टर के बाद दिखाऊँ, यहाँ पे हर क्वार्टर के रिजल्ट आप देख सकते हैं, वीडियो को पॉज करके भी इस डेटा को देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे साल भर की बात करूँ तो साल भर में मैं आपको अच्छा खासा हर सालों में थोड़ा सा अपटेन वाला परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। देखिए कंपनी के बारे में बात करूँ तो कंपनी फाइव स्टार रेटिंग वाला कंपनी है, ज़बरदस्त कंपनी है, मगर इस टाइप कंपनी में आपको रिटर्न नहीं मिलेगा। देखिए आप सी ए जी आर परसेंटेज तीन साल हुआ, हाँ मानता हूँ तीन साल अभी भी हुआ, 2018 में लिस्टिंग हुआ, तो तीन साल में मात्र पाँच परसेंट का रिटर्न मैं पहले आपको बता चुका हूँ। कंपनी आपको रिटर्न जो दिया सेवनटीन परसेंट तीन साल में रिटर्न दिया, मतलब पाँच से सात परसेंट का अंदर आपको रिटर्न मिलेगा। देखिए वही यहाँ पे रिटर्न मिला पाँच परसेंट का रिटर्न, और तीन एक साल में इक्कीस परसेंट का रिटर्न। देखिए इतना कम रिटर्न में आपको क्या होगा। तो आप इस टाइप कंपनी में निवेश करके आपको सिर्फ एक ही फायदा होगा, वो है डिविडेंड। आपको ज़बरदस्त डिविडेंड मिलेंगे, बोनस मिलेंगे, स्प्लिट मिलेंगे, तो उसी से आपको शेयर धीरे-धीरे ग्रोथ हो मतलब बढ़ेगा और आपको अर्निंग वहाँ से ही मिलेगा। तो रिटर्न के चक्कर में आपको निवेश करना है तो इस टाइप कंपनी से आप दूरी रहे तो अच्छा है। कंपनी का सेल्स ग्रोथ ठीक-ठाक मुझे लग रहा है, मगर 10 साल में थोड़ा सा वीक है, मगर प्रॉफिट ग्रोथ मुझे उतना खास नहीं लगा, अभी भी नेगेटिव टेन में है। रिटर्न ऑफ इक्विटी भी उतना खास मुझे यहाँ पे नहीं लगा। तो कंपनी का जो कर्जा है मैं पहले ही बता चुका हूँ, एक ही ये कंपनी है जो जिसके पास कर्जा नहीं है। जो कर्जा था 2018 में 19 में कर्जा था, मगर अभी कर्जा ना के बराबर कंपनी के पास कर्जा है। और कंपनी का रिजर्व भी धीरे-धीरे ग्रोथ हो रहा है। आप देख सकते हैं कंपनी का रिजर्व भी कितना अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा है, हर साल में रिजर्व ग्रोथ हो रहा है। तो कंपनी का प्रोमोटर के पास कितना होल्डिंग है आप देख लीजिए, मैं पहले ही बता चुका था कंपनी के पास 89% का होल्डिंग था। कंपनी का स्टेक गवर्नमेंट में बेचा और उन अब अभी 73% जो होल्डिंग है वो प्रोमोटर के पास है। और इसका जो प्रोमोटर है कौन देख लीजिए, गवर्नमेंट है। आप खुद ही देख लीजिए, यहाँ पे आप जितने सारे नाम यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं ना, वो ज़्यादातर गवर्नमेंट सब्सिडरीज कंपनीज के प्रमोटर शेयर होल्डर है। तो यहाँ पे पब्लिक के पास भी देखिए 23% होल्डिंग है। पब्लिक इस टाइप कंपनी में ज़बरदस्त इन्वेस्ट करते हैं। मगर देखिए डी I S कितना, मात्र पॉइंट जीरो एट परसेंट का होल्डिंग। एफ I S कितना, मात्र two point three zero percent का होल्डिंग। डी I S और एफ I S इस टाइप कंपनी से दूरी रहना चाहते हैं, क्योंकि जिसमें रिटर्न नहीं है, जिसको रिटर्न नहीं मिलेगा तो आप इन्वेस्ट करके क्या फ़ायदा। तो आपको भी यही कहूँगा, इस टाइप कंपनी में आप निवेश कर, कर सकते हैं। इसमें आपको डिविडेंड ज़बरदस्त मिलेगा, इसमें आपको आ, मतलब लॉस होने का चांसेस कम रहेगा, मगर यहाँ पे आपको फ़ायदा कुछ ज़्यादा नहीं मिलेगा। यहाँ पे सिर्फ डिविडेंड के चक्कर में इस टाइप कंपनी में निवेश करेंगे तो आपको पैसा बैंक में रखना और यहाँ पे रखना सेम टू सेम हो जाएगा। हाँ, बैंक से भी थोड़ा सा पैसा ज़्यादा मिलेगा क्योंकि बैंक में इंटरेस्ट नहीं उतना ज़्यादा नहीं मिलेगा, जो इंटरेस्ट यहाँ पे आपको मिलेगा, साथ ही साथ आपको डिविडेंड भी मिलेगा। तो आप इस टाइप स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं तो कम निवेश करिए, ज़्यादा निवेश मत करिए। ज़्यादा निवेश करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको कंपनी लॉस नहीं देंगे, मगर आपको प्रॉफिट भी तो नहीं देंगे ना, तो इसके बारे में भी आपको सोचना चाहिए। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो इस टाइप स्टॉक में निवेश करने से पहले एक बार स्टडी कर लेना, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचना। तो मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।